अक्षय धरती का लाल था, सूरज के साथ उठता, मिट्टी की खुशबू में सोता। उसके खेत छोटे थे, पर ख्वाब बड़े फसलों के झंझनाते गीत, चिड़ियों का आर्केस्ट्रा और ज़मीन से जीवन उगता देखने का सपना। उसकी हथेली छोटी थी, पर फसल उगाने में माहिर। बीज को मिट्टी के गीत सुनाता, हवा से हँसी बांटता, पानी को धूप की कहानियां सुनाता। हर पौधे में वो जिंदगी देखता, हर कली में आने वाले फल का सपना। एक दिन जब तूफान ने फसलों को झुका दिया, अक्षय हार नहीं माना। उसने क्यारियों को सहारा दिया, टूटी तिनकियों को जोड़ा और फसलों से बातें की। धीरे धीरे फसल फिर लहराने लगी, तूफान की आहतियों को छिपाते हुए। अक्षय सिर्फ फसल नहीं उगाता था, जिंदगी उगाता था। वो पड़ोसियों को बचाया हुआ पानी देता, बचे हुए अनाज को चिड़ियों के लिए रखता। एक बार जब गांव सूखे से त्रस्त था, उसने अपनी फसल का आधा हिस्सा बांट दिया, जिंदगी की खुशबू फैलाते हुए। अक्षय की धूप छांव वाली दुनिया जिंदगी के गीतों से गूंजती थी। हर मिट्टी के कण में कहानी, हर फसल में उम्मीद। उसके हाथ भले ही मिट्टी से रंगे हों, पर दिल जिंदगी की चमक से जगमगाता था। अक्षय की कहानी हमें याद दिलाती है कि मेहनत और उम्मीद से हर पल फसल बन सकता है। तो क्यों न हम सब अक्षय बने, अपने अपने खेतों को तराशें और जिंदगी को हरा भरा बनाएं।